नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों इस वीडियो में देखने वाले हैं सीआरपीएफ हेड कांस्टेबल एग्जाम 2023 के जो 600 जीके के सवाल पूछे गए थे एग्जाम्स में, इन 600 क्वेश्चंस की सीरीज़ के अब तक तीन पार्ट कंप्लीट हो चुके हैं। उन तीन पार्ट में 225 सवाल आपने देख लिए हैं। ये पार्ट नंबर चार है जिसमें अपन देखने वाले हैं 26 फेब 2023 के पूछे गए जीके के और 75 क्वेश्चन 26 फेब की तीनों शिफ्टों के। इस प्रकार इन चार पार्ट में अब तक आपके कंप्लीट हो जाएंगे 300 जीके के क्वेश्चंस और चार पार्ट आएंगे जिसमें 300 और सवाल कंप्लीट हो जाएंगे जीके के एक्स्ट्रा फैक्ट से। कहने को 600 क्वेश्चन है, लेकिन यहाँ पर एक्स्ट्रा फैक्ट इंक्लूड करें तो इसके दोगुना क्वेश्चंस आपके कवर होते हैं। आने वाले विशेषकर सीआरपीएफ के द्वारा ही ट्रेड्समैन का एग्जाम अभी कंडक्ट करवाया जाना है, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी टीसीएस कंपनी एग्जाम कंडक्ट करा रही है, तो आने वाले एमटीएस हो गया, सीजीएल एग्जाम्स हैं, जितने भी एसएससी एग्जाम्स हैं उन सभी के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये सीरीज चल रही है। न्यू कैंडिडेट चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। तो यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं पार्ट फोर को छब्बीस फेब की ऑल शिफ्ट में। पहला शिफ्ट है आपका छब्बीस फरवरी की पहली पारी। देखिएगा पहला सवाल, जब सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए तब बंगाल के गवर्नर जनरल कौन था? तो ये जो संधि है सालबाई की संधि, ये हुई कब है? सालबाई की संधि हुई है बाई यानी बयासी में हुई है। कब? सत्रह सौ बयासी को, सत्रह मई सत्रह सौ बयासी को सालबाई की संधि हुई। मराठा और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य हुई। उस समय आपको पूछा है गवर्नर जनरल कौन था, तो उस समय था वारेन हेस्टिंग्स। तो सालबाई की संधि के समय गवर्नर जनरल हेस्टिंग्स था। ये संधि किस हेतु हुई थी? तो ये हुई थी आपके प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, जो सत्रह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ बयासी में प्रथम जो आंग्ल यानी ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा के बीच में युद्ध हुआ था, उसको समाप्त करने के लिए कौन सी संधि हुई ये पूछ रहे तो आप कहेंगे सालबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बयासी में। वारेन हेस्टिंग्स उस समय गवर्नर जनरल था। आगे बढ़े उससे पहले बता दूं, जो कैंडिडेट मॉक टेस्ट सीरीज से नहीं जुड़े हैं किसी भी एग्जाम्स की, जैसे अभी आप ट्रेड्समैन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो और मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हो, तो एग्जाम में टाइम मैनेजमेंट के कारण आपके सवाल मिस होते हैं और एग्जाम में पूरी तैयारी होती ही नहीं। फिफ्टी परसेंटेज तैयारी आपके प्रैक्टिस से होती है। जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट देंगे वहाँ पर आपको गलतियों का पता चलेगा, समय रहते उन गलतियों को किस टॉपिक में गलती हो रही है उसको अच्छे तरीके कंप्लीट करते हुए आप किसी भी एग्जाम में रैंक हासिल कर सकते हो। तो एग्जाम से पहले जितने एग्जाम्स देंगे यानी जितने मॉक टेस्ट लगाएंगे वही आप तय करता है कि आप कहाँ तक जाने वाले हो, आपकी रैंक कहाँ तक आने वाली है। तो new candidate mock test series से जुड़ने के लिए टेस्ट बुक ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि सारा एग्जाम्स के मॉक टेस्ट यहाँ पर एक पास ले लो, जो एग्जाम है उसके मॉक टेस्ट यहाँ पर अवेलेबल होते हैं एक ही पास में। अभी टीटीजी के कूपन कोड यूज़ करके आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकते हो दस फीसदी का। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फ्लैश चल रही है, उसका लाभ उठा सकते हो। एग्जाम पैटर्न इंटरफेस में जो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं उसी प्रकार से यहाँ पर प्रैक्टिस होती है। तो एग्जाम का माहौल है, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर लाखों कैंडिडेट है, तो वो रैंक वगैरह है, सारा कुछ एग्जाम ओरिएंटेड रहता है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टीटीजी के कूपन कोड के साथ में आप चेकआउट कर सकते हो। बात कर रहे हैं सालबाई की संधि की, तो सालबाई यानी बयासी सत्रह सौ बयासी को हुई थी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मराठा साम्राज्य के मध्य हुई थी और ये प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध को समाप्त करने के लिए। अब पुरंदर की संधि की बात करें तो ये सोलह सौ पैंसठ में हुई है। पुरंदर की संधि पैंसठ में हुई है, पुरंदर पैंसठ, ठीक है। ये हुई है मुगल साम्राज्य के सेनापति राजपूत शासक जय सिंह प्रथम और मराठा छत्रपति शिवाजी महाराज के मध्य हुई थी सोलह सौ पैंसठ में। नेक्स्ट वाले यहाँ पर नौरोजी फरदोनजी, दादा भाई नौरोजी, एस एस बंगाली और अन्य लोगों के द्वारा रहनुमाई मजदाइसन सभा की स्थापना कब की गई? पूछा गया है कि रहनुमाई मजदाइसन सभा की स्थापना कब की गई? तो इस सभा की स्थापना अठारह सौ इक्यावन में की गई। कब की गई? तो आप कहेंगे अठारह सौ इक्यावन में रहनुमाई मजदाइसन, रहनुमाई मजदाइसन इक्यावन में, अठारह सौ इक्यावन में। पूछ ले कि इस सभा की स्थापना है वो किसने की, तो दादा भाई नौरोजी का नाम आता है, नौरोजी फरदोनजी का नाम आता है। विशेषकर स्थापना मुंबई में की गई है। मुंबई में पारसी धर्म सुधार ये एक सभा ही जो कि पर्दा प्रथा समाप्त की इसने और विवाह की आयु को भी बढ़ाया गया इसके जरिए। कौन सा राज्य पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स का मेजबान है? तो 2022 में जो पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स हुए हैं वो कहाँ पर हुए? मध्य प्रदेश के आठ अलग अलग सिटीज़ में हुए। इससे पहले इस फैक्ट से सवाल ऑलरेडी टीसीएस कंपनी ने पूछा हुआ शायद सीजीएल में था आपकी बार, कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स हैं ये कितने सिटीज़ में हुए हैं? तो ये आठ अलग अलग शहरों में ग्यारह स्थानों पर खेलो इंडिया यूथ गेम्स पांचवा सेशन है, ये आपका एडिशन हुआ है। मध्य प्रदेश के सिटी आप देख सकते हो, भोपाल में हुआ है, इंदौर में, ग्वालियर में, उज्जैन में, महेश्वर, जबलपुर, आपकी मंडाला और बालाघाट आठ सिटी में, और नई दिल्ली में जो इस इवेंट हुआ वो ट्रैक साइकिलिंग के लिए हुआ है। आपको पूछ ले पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में फर्स्ट रैंक जो रही है महाराष्ट्र की, तो उसके कितने टोटल मेडल हैं? तो यहाँ पर मेडल छप्पन गोल्ड, पचपन सिल्वर और पचास ब्रॉन्ज मेडल। तो टॉप कौन किया है खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 में? महाराष्ट्र, उसके बाद हरियाणा। नेक्स्ट वाले यहाँ पर भारत में कोयना जल विद्युत संयंत्र कहाँ स्थापित है? तो भारत में कोयना, कोयना है महाराष्ट्र में, याद रखना है कोयना जल विद्युत संयंत्र, कोयना जल विद्युत संयंत्र तो आप कहेंगे ये है महाराष्ट्र में। कोयना कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। माँ के सिवाय आपका कोई नहीं है, महाराष्ट्र कोयना। कैरागिन किसका एक उदाहरण है? कैरागिन दोस्तों उदाहरण है लाल शैवाल का, रेड एल्गी, लाल शैवाल। कैरागिन है एक तरह का लाल शैवाल है। कैसा है? कैरेट जैसा है, वो लाल है, कैरेट जैसा लाल एल्गी शैवाल है। नेक्स्ट यहाँ पर कर्क रेखा किस भारतीय राज्य से होकर नहीं गुजरती? अब कर्क रेखा मित्र पर गमछा जार बहुत बार बताया है, टोटल आठ राज्यों से गुजरती है। मी का मतलब है आपके यहाँ पर मिजोरम, तर यानी त्रिपुरा, उसके बाद पर गमछा जार, प यानी पश्चिम बंगाल, र यानी राजस्थान, ग का मतलब है यहाँ पर ये गुजरात से भी गुजरती है, उसके बाद ये मध्य प्रदेश हो जाएगा, छ यानी छत्तीसगढ़, झा यानी ये झारखंड से भी गुजरती है। इस प्रकार ये हो गई आपकी मित्र पर गमछा झार आठ राज्यों से गुजरती हैं। कैंसर लाइन कर्क रेखा जो कि भूमध्य रेखा के समानांतर साढ़े तेईस डिग्री पर स्थित है। किस राज्य में लोक नृत्य तरंगमेल की उत्पत्ति हुई थी? तरंगमेल लोक नृत्य का पूछा है दोस्तों, ये गोवा का है। गोवा का एक नृत्य और पूछा जाता है फुगड़ी डांस, फुगड़ी और गोफ भी गोवा का है। ये सभी आप डांस देख रहे हो ना।
घोड़े मोदिनी, घोड़े मोदिनी गोवा का, द डेलो, द डेलो भी गोवा का। टोनी मेल पूछा हुआ, टोनी मेल आप कहेंगे गोवा का, तरंग मेल, टोनी मेल गोवा का, ठीक है। फुगड़ी गोवा का, गोप गोवा का, देखनी नृत्य, देखनी जो देखनी नृत्य है, मांडू नृत्य है, ये गोवा का है। मांड गीत है दोस्तों एक राजस्थान का, और मांडू नृत्य पूछे तो वो गोवा का हो जाएगा। तो ये विशेषकर याद रखो, गोवा से काफ़ी बार इनसे रिपीटेड पूछा जाता है। तरंग मेल गोवा, टोनी मेल गोवा, ठीक है, देखनी गोवा है, गोप गोवा, मांडो गोवा। नातुपुरा पाडलगल किस राज्य का एक प्राचीन लोक संगीत रूप है? पूछा गया है नातुपुरा पाडलगल, ये है तमिलनाडु का। नातुपुरा पाडलगल तमिलनाडु का एक प्राचीन लोक संगीत रूप है। तो यहाँ पर पागल हो जाएंगे, कब तुम मिल जाएंगे तो हम पागल हो जाएंगे। तो नातुपुरा जो पाडलगल है वो तमिलनाडु का है। शरीर के अवशेषों को प्रतिष्ठापित करने के लिए बनाए गए बौद्ध स्तूपों को किस रूप में जाना जाता है? अब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल है, इससे जुड़े हुए और चार सवाल आपके कंप्लीट हो गए। जैसे आप देख पा रहे हो ये चार विकल्प है। अब ये चार विकल्प किसमें से है? बौद्ध धर्म में पांच तरह के स्तूपों का निर्माण हुआ है। पांच तरह के स्तूप, ये स्तूप निर्माण के अंतर्गत आता है, भाग है। बाकी पांच तरह के स्तूप कौन कौन से हैं? शारीरिक स्तूप निर्माण हुए बौद्ध धर्म में, परिभोगिका स्तूप हुए हैं, उद्देशिका स्तूप हुए हैं, प्रतीकात्मक स्तूप और मनोती स्तूप। अब इनका मतलब क्या हुआ, इनका मतलब जान लेंगे तो इस सवाल का उत्तर भी आपको सीधा आप शारीरिका करेंगे। जैसे कि यहाँ पर शारीरिका स्तूप है, इसमें क्या होगा तो शारीरिक स्तूप में गौतम बुद्ध और अन्य आध्यात्मिक जो विभूति है बौद्ध धर्म से जुड़े हुए, उनके जो शरीर के अवशेष हैं, शरीर का कोई भी भाग है, शरीर का अवशेष है, उसको सुरक्षित रखा गया और उस पर स्तूप बना दिया गया। उन अवशेषों पर स्तूप बनाया गया, जैसे सांची का स्तूप है। तो शारीरिक स्तूप है, ये शारीरिक अवशेषों को सुरक्षित रखकर उस पर स्तूप बनाए गए हैं, वो आपकी शारीरिका हो जाएगा। तो यहाँ पर शरीर के अवशेषों को प्रतिष्ठापित करने के लिए बनाए गए बौद्ध स्तूप है वो शारीरिका प्रकार के। तो आप कहेंगे परिभोगिका क्या है? परिभोगिका का मतलब ये हुआ जितने भी महान बौद्ध धर्म से जुड़े हुए विभूतियाँ हैं उनके अलग अलग वो वस्तुएं प्रयोग में लेते थे, तो उन वस्तुओं को परिभोगिका स्तूप का मतलब बुद्ध और उनके अनुयायियों के उपयोग की गई वस्तुओं पर जो बनाए गए स्तूप है ना, वस्तुओं पर, ना कि उनके शरीर, उनके द्वारा कोई इंपॉर्टेंट वस्तु है जो काम में लेते थे और उन पर स्तूप बना दिया, वो परिभोगिका स्तूप है। अब यहाँ पर एक था उद्देशिका। उद्देशिका स्तूप क्या होता है? तो गौतम बुद्ध के जीवन काल की घटनाओं की स्मृति में, जीवन काल की घटनाओं की स्मृति से जुड़े स्थानों पर बनाए गए। कोई जीवन काल में वो वहां पर गए थे, कोई घटना हुई थी तो वहां पर क्या बना दिया, स्तूप बना दिया, तो वो उद्देशिका है एक तरीके से उनकी घटनाओं की स्मृति से जुड़ा हुआ। एक स्तूप होता है प्रतीकात्मक स्तूप। प्रतीकात्मक स्तूप यानी बौद्ध धर्मशास्त्र के विभिन्न पहलुओं के प्रतीक रूप में निर्मित होते हैं। पहलुओं के प्रतीक जैसे शांति स्तूप है लेह में, वो प्रतीकात्मक स्तूप है। मनोती स्तूप है, ये एक होता है छोटा प्रतिरूप, मूल स्तूप कोई दूसरी जगह है और उसका छोटा नमूना प्रतिरूप आप एक तरीके से कहेंगे, उसको स्थापित किया गया है, वो मनोती स्तूप होता है। तो ये आपके पांच स्तूप हो गए। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के आंकड़ों के अनुसार अप्रैल जून 2022 में शहरी क्षेत्रों में 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के व्यक्तियों की बेरोजगारी दर क्या थी? तो 7.6 फीसदी। यहाँ पर पूछा गया है जो राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के डाटा के अकॉर्डिंग अप्रैल जून 2022 में शहरी क्षेत्रों में, स्पेशल अर्बन एरिया शहरी क्षेत्रों में 15 वर्ष और उससे अधिक आयु के व्यक्तियों की बेरोजगारी दर है 7.6 फीसदी। आधुनिक आवर्त सारणी के किस आवर्त में क्रोमियम तत्व है? क्रोमियम जो आप देखेंगे ना, ये आपका चौथा आवर्त है, ये क्रोमियम आपको मिल जाएगा Z बराबर 24 पर क्रोमियम एलिमेंट है, तो ये चौथे आवर्त में आपका क्रोमियम एलिमेंट है। आगे एक सवाल और आएगा जिसमें पूछा गया है कि 120 परमाणु क्रमांक 120 है किस समूह के अंतर्गत आता है? तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये 118 तक है, लास्ट एलिमेंट है, ये 118वां 18वें ग्रुप में है, 170वां 17वें ग्रुप में है, 116वां 16वें ग्रुप में है, 118 के बाद 119वां वापस पहले ग्रुप में आ जाएगा और 120वां ये दूसरे ग्रुप में, 121वां तीसरे ग्रुप में, इस प्रकार एलिमेंट नेक्स्ट आने वाले जो फ्यूचर में होंगे। अगला सवाल है, भारत के केंद्रीय बजट 2022-23 के अनुसार कैन बेतवा लिंक परियोजना के कार्यान्वयन के लिए कितना परिव्यय आवंटित किया गया है? तो कैन बेतवा लिंक परियोजना जो मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की ये परियोजना है, कैन बेतवा लिंक परियोजना, इस हेतु 2022-23 के बजट में 1400 करोड़ रुपए आवंटित हुए हैं। वैसे ये योजना दिसंबर 2021 में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कुल यहाँ पर 44,600 करोड़ रुपए की लागत की ये परियोजना को मंजूरी दी थी, जो कि कैन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट है, परियोजना है। ये उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने हेतु मध्य प्रदेश की कैन नदी के एक्स्ट्रा जो अधिशेष जल है उसको बेतवा नदी में ट्रांसफर करने की योजना है। अफगानिस्तान के साथ साझा की गई भारत की सीमा रेखा की लंबाई है, तो ये ऑफिशियल सीमा रेखा की लंबाई जो अफगानिस्तान के साथ है वो है दोस्तों 106 किलोमीटर, जो कि सबसे कम बाउंड्री भारत शेयर करता है अफगानिस्तान के साथ। सबसे अधिक बांग्लादेश के साथ करता है वो 4096 किलोमीटर। तो ये टोटल स्थलीय बाउंड्री भारत की 15,106 किलोमीटर है लैंड बाउंड्री, और कोस्ट लाइन बाउंड्री है भारत की 7,516 किलोमीटर। तो यहाँ पर सबसे अधिक बांग्लादेश के साथ में 4096 किलोमीटर, उसके बाद चाइना के साथ में 3488 किलोमीटर, फिर पाकिस्तान के साथ में है 3323 किलोमीटर। तो 3323 किलोमीटर भारत की बाउंड्री पाकिस्तान के साथ में है 3323, चाइना के साथ में दोस्तों चौंतीस अट्ठासी है, चौंतीस अट्ठासी चाइना, 3323 पाकिस्तान। नेपाल के साथ सत्रह इक्यावन है, नेपाल के बाद है म्यांमार के साथ सोलह तैंतालीस, उसके बाद भूटान के साथ है छः सौ निन्यानवे, फिर अफगानिस्तान के साथ एक सौ छः। तो टोटल यहाँ पर पंद्रह हज़ार एक सौ छः पॉइंट सात किलोमीटर लैंड बॉर्डर हो जाती है। भारतीय संविधान का कौन सा आर्टिकल संवैधानिक निकाय वित्त आयोग, वित्त आयोग आर्टिकल 280 सभी को पता होगा, इससे पहले भी बता चुका हूँ।
नेक्स्ट यहाँ पर कहाँ पर स्थित भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान आई I S C R है ना, ये पुणे में है। तो पुणे में स्थित भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान आई I S C R के शोधकर्ताओं ने जनवरी दो हज़ार बाईस तेईस में एक अद्वितीय आणविक स्पंज सदस्य सामग्री विकसित की है। एक बहुत ही यूनिक आणविक स्पंज जैसी, आणविक स्पंज जैसी सामग्री विकसित की है आई I S C R के शोधकर्ताओं ने। और ये सामग्री जो स्पंज जैसी है ये प्रदूषित जल को प्रभावी ढंग से साफ कर सकती है। तो स्पंज क्या करता है, जल को सोख लेता है ना, अवशोषण कर लेता है। उसी प्रकार यहाँ पर एक यूनिक आणविक स्पंज सदृश सामग्री विकसित की है आई I S C R, जो है पुणे में स्थित है आई I S C R, ये प्रदूषित जल को प्रभावी ढंग से साफ कर सकती है। कौन सी अरावली पहाड़ियों की सबसे ऊंची चोटी है? इसी सीआरपीएफ एग्जाम में ऑलरेडी पूछा हुआ है। अरावली पर्वत की ऊंची चोटी है दोस्तों गुरु शिखर। ये माउंट आबू में गुरु शिखर है जो कि 1722 मीटर इसकी हाइट है, राजस्थान सिरोही जिले में पड़ता है। आपको पूछ रहे पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप कहेंगे वो है जिंदगड़ा की पहाड़ियाँ, जो पीक है जिंदगड़ा। तो पूर्वी घाट की सबसे ऊंची है वो जिंदगड़ा 1680 मीटर आंध्र प्रदेश में, और पश्चिमी घाट की है अनामुड़ी। तो सूर्य कहाँ से जिंदा होता है, उगता है, आप कहेंगे पूर्व दिशा में। तो पूर्व में जिंदा होता है तो जिंदगड़ा, पूर्वी घाट की सबसे ऊंची जिंदगड़ा। और फिर अनामुड़ी अस्त, उदय तो हो गया जिंदा, अब अस्त है वो पश्चिमी घाट में अस्त होता है, तो अ से अनामुड़ी। हाईएस्ट पॉइंट जो सतपुड़ा रेंज का है वो धूपगढ़ है। जैसे अरावली का पूछा तो गुरु शिखर है, सतपुड़ा का है वो धूपगढ़ हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, IG drones Veer Surendra Sai university of technology परिसर में निर्मित एक स्टार्टअप फर्म है। आईजी ड्रोन्स ऑलरेडी भी पूछा हुआ है। ये आईजी ड्रोन जिसने जनवरी 2023 में भारत का पहला 5G drones विकसित किया है आईजी ड्रोन्स ने। ये है कहाँ पर? V S S U two परिसर में निर्मित एक स्टार्टअप फर्म है आईजी ड्रोन्स। ये स्टार्टअप कहाँ पर है? ये उड़ीसा में है दोस्तों। आईजी ड्रोन्स आईजी उड़ीसा, ठीक है, आईजी उड़ीसा। नेक्स्ट सवाल, एक मुगल बादशाह के रूप में अकबर का राज्याभिषेक कब हुआ? अकबर का राज्याभिषेक हुआ है 1556 में। अब अकबर का अकबर का आप टेन्योर देखेंगे शासनकाल 11 फरवरी 1556 से 27 अक्टूबर 1605 तक। तो ये मुगल शासक का सही कालक्रम यहाँ पर देख सकते हो। बाबर सबसे पहले, बी एच ए आई भाई हो जाएगा, ठीक है। पहले बाबर था, फिर हुमायूं, फिर अकबर, फिर भाई आई। यहाँ पर एक आई को जे सेलेक्ट करो, जहांगीर है, गीर गीर आई, ठीक है। उसके बाद साहब, भाई साहब होता है एस ए, तो शाहजहाँ, एस एच यानी शाह, तो ये उसके बाद ए औरंगजेब, तो ये टिक रहती है भाई साहब, लास्ट में बी साहब। तो बी का मतलब बाबर यहाँ पर सबसे पहले, जो कि 1526 से 1530, 1526 से लेकर अठारह सौ सत्तावन तक मुगल काल रहा है। 1526 से 1530 सबसे पहले बाबर, 1526 जरूर याद रखना। 15 दूनी कितने होते हैं तो आप कहेंगे 30 होते हैं, तो 1530 तक बाबर रहे हैं, 26 से 30। फिर हुमायूं आए, 30 से 56 तक हुमायूं आया। उसके बाद अकबर आया, 1556 से 1606 तक है।
हुमायूं याद हो जाएगा यहाँ पर क्योंकि 30 तक 26 से 30 बाबर है, फिर 30 से 56 आपका हो जाएगा क्योंकि 56 से 1605 ऑलरेडी अकबर बता चुका हूँ। जहांगीर आपके 1605 से 1627 है जहांगीर। और शाहजहाँ सभी को पता अट्ठाईस अट्ठावन, शाहजहाँ अट्ठाईस अट्ठावन, जहाँ शाह अट्ठाईस अट्ठावन, शाहजहाँ अट्ठाईस अट्ठावन, सोलह सौ अट्ठाईस से सोलह सौ अट्ठावन। औरंगजेब है अट्ठावन से सत्रह सौ सात, सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात। अट्ठावन साल होते ही आपको पेंशन स्टार्ट हो जाती है, जेब में आ जाते हैं पैसे, तो अट्ठावन से आपकी क्या हो गया जेब, यानी अट्ठावन से सत्रह सौ सात तक, फिर फिर लास्ट तक सात रहता है आपकी पेंशन का। तो जेब में कब आएंगे अट्ठावन में, तो सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात तक लास्ट में रहेंगे। बहादुर शाह सेकंड आपके, बहादुर शाह सेकंड लास्ट शासक आप कहेंगे जो अठारह सौ सैंतीस से अठारह सौ सत्तावन तक, सैंतीस सत्तावन बहादुर शाह सेकंड या बहादुर शाह जफर आप बोलते हो, जो लास्ट में रंगून में खत्म हो गए थे। तो सैंतीस सत्तावन आपके बहादुर शाह हैं, शाहजहाँ अट्ठाईस अट्ठावन है, ठीक है। और जेब आपकी अट्ठावन से सात में लास्ट तक रहा है। जहांगीर हैं ये पाँच से सत्ताईस है। अकबर छप्पन से सोलह सौ पाँच तक अकबर रहा है। अब नेक्स्ट आप देख लेते हैं किस राज्य ने, वैसे एनसीईआरटी में हटाई दिया इसको मुगलों को तो क्यों रटे, किस राज्य ने 2021 में नीति आयोग के द्वारा जारी किए गए पहले बहुआयामी गरीबी सूचकांक में दूसरी सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी दर्ज की है? तो जो बहुआयामी गरीबी सूचकांक नीति आयोग जारी करती है, राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात हो रही है, तो इसमें सेकंड जो हाईएस्ट गरीबी सेकंड है वो झारखंड है। तो आप कहेंगे टॉप पर बिहार है, बिहार राज्य की आबादी में गरीबी का अनुपात सबसे अधिक है, उसके बाद झारखंड सेकंड है, फिर थर्ड गरीबी में उत्तर प्रदेश है। बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश ये सबसे गरीबी एक तरीके से यहाँ पर ज़्यादा है। और सबसे कम गरीबी कहाँ पर है? तो केरल में सबसे कम गरीबी है, उसके बाद कम में पुदुचेरी, लक्षद्वीप है, ये यूटी आ जाते हैं। सेकंड सबसे कम गरीबी जो राज्य है वो गोवा हो जाएगा, केरल, गोवा, सिक्किम, तमिलनाडु, यहाँ पर कम गरीबी है। राज्य की इक्यावन पॉइंट इक्यानवे प्रतिशत आबादी बहुआयामी गरीब है। केरल में कोट्टायम, कोट्टायम एक ऐसा जिला है केरल का जिसने सूचकांक के अनुसार पूरे देश में शून्य गरीबी दर्ज की है। तो इस जिले में शून्य गरीबी है, कोट्टायम केरल में शून्य गरीबी। 18 जनवरी 2023 को न्यूजीलैंड के खिलाफ मैच में दोहरा शतक बनाने वाले कौन सा बल्लेबाज ओडीआई क्रिकेट के इतिहास में एकमेव आठवां और सबसे कम उम्र का खिलाड़ी बन गया है? तो एकमात्र सबसे कम उम्र का जो खिलाड़ी बना है जिसने ओडीआई में डबल सेंचुरी मारी है, ये बात है 18 जनवरी 2023 की न्यूजीलैंड के खिलाफ शुभमन गिल बने हैं। नेक्स्ट सवाल, हिंदुस्तानी संगीत में नाद के सबसे छोटे रूप को क्या कहा जाता है? हिंदुस्तानी संगीत में नाद के सबसे छोटे रूप को श्रुति कहा जाता है। संगीत में प्रयुक्त होने वाली ध्वनि, उपयोग में आने वाली ध्वनि को नाद कहते हैं। संगीत में जो उपयोग में या प्रयुक्त होने वाली ध्वनि को ही नाद कहा जाता है और नाद का सबसे छोटा रूप है वो है दोस्तों श्रुति। तो ध्वनि हो जाएगी नाद एक तरीके से, उसका रूप छोटा रूप है वो श्रुति है।
खुदरा निवेशकों के द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों में निवेश को सुगम करने के लिए वन स्टॉप एक्सेस प्रदान करने के लिए नवंबर 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा शुरू की गई योजना का क्या नाम है? तो रिटेल डायरेक्ट स्कीम है। रिटेल डायरेक्ट स्कीम 2021 में शुरू की गई है, नवंबर 2021 में रिटेल डायरेक्ट स्कीम। और इस स्कीम में अब रिटेलर की बात हो रही है। रिटेलर जो आम नागरिक है वो क्या डायरेक्टली, वैसे अभी तक क्या था, आप जो भी बैंक अकाउंट खुलाते थे वो शेड्यूल्ड बैंक के अनुसूचित जो बैंकें हैं, जिसमें पब्लिक सेक्टर सेक्टर की बैंक हो गई, प्राइवेट बैंक हो गई, उसमें अकाउंट खुलाते थे। अभी इसके तहत डायरेक्ट रिटेल इन्वेस्टर है ना, वो रिजर्व बैंक में अपना खाता खोलकर आसानी से सरकारी बॉन्ड खरीद सकता है। गवर्नमेंट बॉन्ड है, पहले बड़ी बड़ी कंपनियां हैं वो खरीद करती थी। सरकार को यदि पैसों की ज़रूरत रहती है ना, वो बॉन्ड जारी करती हैं। सरकार को पैसे चाहिए तो उसमें अब डायरेक्ट आप निवेश करोगे, आप दोगे सरकार को पैसे और सरकार क्या देगी आपको, इंटरेस्ट देगी। पहले इंटरेस्ट डायरेक्टली रिटेलर को नहीं मिलता था, बड़ी बड़ी एच एन आई कंपनीज थी और वो बॉन्ड ले सकती थी, फिर रिटेलर्स को वो आगे देती थी, उसमें से बाई कर सकती थी। अब डायरेक्टली रिटेलर्स हैं वो आरबीआई में अकाउंट खोलाओ, सरकारी बॉन्ड लो तो अच्छी खासी इंटरेस्ट रेट यहाँ पर आपको मिल जाती है और सेफ भी है, सरकारी बॉन्ड है तो। निम्नलिखित में से कौन सा मणिपुर का लोक नृत्य है? मणिपुर का लोक नृत्य में खुबक, ये मुंशी लोक नृत्य, जो खुबक इसी लोक नृत्य है ये मणिपुर का है। खुबक इसी मणिपुर का। मणिपुर के नृत्य के अन्य आप देखेंगे कौन से हैं, आपको बता दूं, एक चोलोम नृत्य, पुंग चोलोम, चोलोम नाम आ जाए ना तो वो मणिपुर का है, ठीक है, चोलोम मणिपुर। और चोंगबा मणिपुर है, खम्बा थाबी खुबक इशी मणिपुर। माई नृत्य जो लाई हरोबा है, ये फेस्टिवल कहाँ पर है? मणिपुर में। लाई हरोबा मणिपुर में माई नृत्य किया जाता है। जागोई नृत्य काफ़ी बार पूछा हुआ, जागोई भी मणिपुर का है। जागना है आपको मणिपुर में, जाग जाइएगा, मणि आ चुकी है। डप्पू नृत्य जो विकल्प में था एक मड्डीगा डप्पू, डप्पू दोस्तों आंध्र प्रदेश तेलंगाना का है। 15 जनवरी 2023 को भारतीय पहलवान खाशाबा दादा साहेब जाधव को उनके जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए गूगल डूडल द्वारा सम्मानित किया गया। तो खाशाबा दादा साहेब जाधव जो रेसलर हैं, पहलवान हैं, भारतीय पहलवान रह चुके हैं और इनका जन्मदिन था नाइन्टी सेवन्थ, नाइन्टी सेवन्थ उनका जन्मदिन था और इसी जन्मदिन पर गूगल डूडल द्वारा उसको सम्मानित किया गया। गूगल सर्च आप देखते हो, जो सर्च बार आती है वहाँ पर गूगल का जो लोगो होता है उसके स्थान पर हमेशा कोई ना कोई दूसरा लोगो रहता है। एक तरीके से किसी को रेस्पेक्ट देना है, जयंती वगैरह मनानी है तो उनका रहता है अलग अलग टाइप से डिजाइन किया हुआ गूगल का। तो इस गूगल डूडल का प्रयोग किया गया। दादा साहेब जाधव को वहाँ पर चिन्हित किया गया था। नाइन्टी सेवन्थ उनका बर्थडे था। आपको बता दूं दादा साहेब जाधव के बारे में व्यक्तिगत प्रतिस्पर्धा में, टीम की बात नहीं कर रहा हूँ, टीम में हॉकी हो गई थी, लेकिन इंडिविजुअल में कोई भी मेडल जीतने वाले स्वतंत्र भारत के पहले खिलाड़ी थे वो खासाबा दादा साहेब जाधव ही थे। इन्होंने हेलसिंकी ओलंपिक उन्नीस सौ बावन में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता है रेसलिंग में।
दिल्ली सल्तनत के इल्तुतमिश ने टंका और जीतल के सिक्कों को प्रचलित किया, जीतल किस धातु से बनाया है? अब मैं आपको टंका का भी बता दूं, जीतल का भी बता दूं। सबसे पहले तो आपको याद रखना है टंका और जीतल के जो कॉइन्स है ये किसने चलाए थे। टंका और जीतल के कॉइन चलाए थे दोस्तों इल्तुतमिश ने। सवाल पूछा जाता है टंका और जीतल के सिक्कों का प्रचलन किसके काल में था, तो वो था दोस्तों इल्तुतमिश। इल्तुतमिश, इस मिस मत कर देना, टंका और जीतल के सिक्कों को आप मिस कर रहे होंगे ना, उस समय ये चांदी वगैरह के सिक्के थे। तो टंका का मतलब ये सिक्का था आपकी चांदी का, टंका चांदी का था। जीतल है वो तल तांबा का, तल तांबा का, जीतल तांबा का, टंका चांदी का। इसके अलावा एक सिक्का और था जो फिरोज शाह तुगलक ने चलाया था, ससगनी सिक्का। ससगनी सिक्का आपको पूछ ले तो शाह तुगलक, फिरोज शाह तुगलक, ससगनी फिरोज शाह तुगलक ने ये सिक्का भी चांदी का था। ससगनी सिक्का ये छह जीतल के बराबर था। जीतल का जो सिक्का था वो तांबे का था और ससगनी चांदी का है तो ये छह जीतल के बराबर हो जाएगा। और जो टंका का सिक्का है ना वो 48 जीतल के बराबर था, क्योंकि जीतल तो आपको पता तांबे का, टंका चांदी का है, तो एक टंका का सिक्का 48 जीतल के बराबर काउंट होता था। नेक्स्ट यहाँ पर सवाल आपके कंटिन्यू हो रहे हैं 26 फरवरी के सेकंड शिफ्ट के जीके के सवाल। सवाल है 1526 ईस्वी में बाबर ने किस स्थान पर काबुली बाग मस्जिद का निर्माण करवाया था? बाबर ने, आपको याद रखना है काबुली बाग मस्जिद, अब बू बा, तो यहाँ पर भी ब ब यानी बाबर की बात हो रही है। सवाल पूछ रहे काबुली बाग मस्जिद का निर्माण किसने करा, तो आप कहेंगे बाग आ रहा है, काबुली आ रही है, तो बाब यानी यहाँ पर भी बाबर होगा। तो काबुली बाग मस्जिद का निर्माण बाबर ने करवाया। कब कराया? तो आप कहेंगे 1526 में। अच्छा 1526 है तो ये पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था उस दरमियान, तो डायरेक्टली आप उत्तर करेंगे कि 1526 में बाबर ने काबुली बाग मस्जिद का निर्माण पानीपत में कराया था। अब 1526 में पानीपत की प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी पर बाबर ने अपनी जीत को चिन्हित किया। ये युद्ध में इब्राहिम लोदी हारा और बाबर जीता, और इसको चिन्हित करने के लिए बाबर ने क्या किया, पानीपत में काबुली बाग मस्जिद बना दी। अब मस्जिद का नाम बाबर की जो पत्नी काबुली बेगम है उसी के नाम पर रखा गया है। ये 1527 में लगभग बनाई गई थी मस्जिद। कोई भी नागरिक केवल धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी के आधार पर दुकान, सार्वजनिक रेस्टोरेंट है, होटल है, सार्वजनिक मनोरंजन के स्थान है, वहां तक पहुंच के संबंध में किसी भी अक्षमता, दायित्व, प्रतिबंध या शर्त के अधीन नहीं होगा कि कहीं पर भी आप जा रहे हो, पब्लिक पैलेस में, रेस्टोरेंट में जा रहे हो, उस केस में आपको जाति, लिंग, धर्म के आधार पर प्रतिबंध नहीं लगा सकते कि आप इस जाति से हो, आप इस धर्म से हो तो आप हमारे इस पब्लिक रेस्टोरेंट में नहीं आ सकते हो। बिल्कुल ऐसा प्रतिबंध आर्टिकल पंद्रह का उल्लंघन करेगा। तो आर्टिकल पंद्रह में ये समानता के अधिकार के अंतर्गत आता है। आपको पता है आर्टिकल चौदह से लेकर अट्ठारह तक समानता का अधिकार है, तो आर्टिकल पंद्रह के अंतर्गत आता है, तो ये एक समानता का अधिकार हो जाएगा। नेक्स्ट वाला है, हिंदुस्तानी संगीत के बारे में दिए गए कथनों में से कौन से सही है। अब संगीत से रिगार्डिंग सीआरपीएफ में काफ़ी सवाल पूछे गए हैं, तो इसका मैं अलग से एक वीडियो बना दूंगा जैसे ही ऑल हो जाएगा तो संगीत के, क्योंकि नया टॉपिक एक टच किया गया है टीसीएस के द्वारा। हिंदुस्तानी संगीत के बारे में दिए गए कथनों में से कौन से सही है, तो यहाँ पर स्टेटमेंट देखो, क्रम में आरोही स्वरों के सेट को आरोह कहा जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। आरोही स्वरों का सेट है तो उसको आरोह कहेंगे और अवरोही स्वरों के सेट को अवरोह कहेंगे। अब थर्ड देखो, राग में सबसे महत्वपूर्ण स्वर को समाधि कहते हैं। भाई समाधि नहीं है, राग में सबसे महत्वपूर्ण स्वर स्वर है वादी, न कि स्वादी। राग में सबसे महत्वपूर्ण स्वर वादी होता है, वादी के बाद महत्वपूर्ण होता है समाधि। तो वादी सबसे महत्वपूर्ण, फिर समाधि रहता है। एक दोस्तों अनुवादी भी रहता है और चार होते हैं ना, राग में चार प्रकार के स्वर होते हैं, वादी, स्वादी, अनुवादी, एक शायद विवादी करके है जिसमें किसी भी प्रकार की राग नहीं होती है विवादी में। तो ये चार स्वर हो गए। नेक्स्ट यहाँ पर अपन देख रहे हैं भारतीय लोक सेवा अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित किया गया। भारतीय लोक सेवा अधिनियम दोस्तों 1861 में पूछा जा रहा है आपको, Indian civil servant act, Indian civil servant act, तो सिविल सर्वेंट एक्ट इकसठ में, कब? सिविल सर्वेंट 1861 में। भारतीय लोक सेवा अधिनियम आपको पूछे तो आप क्या करेंगे, 1861 कर देंगे। भारतीय सिविल सेवा एक्ट 1861 में वायसराय कौन था उस समय? कैनिंग था। तो कैनिंग ने क्या कर दिया? कैन कर दिया, कैन यानी कर सकते हो, तो उन्होंने क्या कर दिया? सिविल सेवा को कर दिया। तो कैनिंग ने 1861 में सिविल सेवा के इस एक्ट को पारित किया था, लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड क्यों लगाए भाई, कैनिंग कहूँगा। भारत में लोक सेवा आयोग की स्थापना भारत सरकार अधिनियम 1919 द्वारा की गई। अब और इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भारत में जो लोक सेवा आयोग है ना, जैसे अभी संघ लोक सेवा आयोग है जो कि 1926 में स्थापित हुआ है। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी की बात करें तो इसकी स्थापना 1 अक्टूबर 1926 को हुई है। और भारत में जो लोक सेवा आयोग की स्थापना है वो 1919 के भारत सरकार अधिनियम के तहत की गई है। आर्टिकल 315 में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का वर्णन देखने को मिलता है, वो आर्टिकल 315 से मिलता है। नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य में हड़प्पा स्थल, किस राज्य में हड़प्पा स्थल बनावली और राखीगढ़ी स्थित है? बनावली और राखीगढ़ी दोनों ही हड़प्पा स्थल है हरियाणा में, ठीक है। और धौलावीरा आपको कमेंट सेक्शन में बताना है ताकि मेरे को पता चले कितने कैंडिडेट कंटिन्यू वीडियो लास्ट तक देखते हैं, एंजॉय करते हैं। तो आप बताना कमेंट सेक्शन में धौलावीरा जो पुरातात्विक स्थल है वो किस राज्य में है। विद्युत क्षेत्र में सुधार लाने के लिए विद्युत मंत्रालय के द्वारा 2021 में निम्नलिखित में से कौन से नियम अधिसूचित नहीं किए गए? तो विद्युत मंत्रालय के द्वारा 2021 में ये नियम अधिसूचित किए गए हैं। पहला, विद्युत विलंब भुगतान अधिभार नियमावली, जरूर ये भी लाया गया है। विद्युत कानून में बदलाव के कारण लागत की समय पर वसूली नियमावली आई है। विद्युत मस्ट रन पावर प्लांट से बिजली उत्पादन को बढ़ावा देना ये भी आई है। विद्युत उपभोक्ताओं के अधिकार नियमावली ऐसी कोई नहीं आई, तो ये डी गलत हो जाएगा जो अधिसूचित नहीं हुई है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन C S I R जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव 2022 के संबंध में सही है। करंट अफेयर्स का सवाल है, सीएसआईआर जिज्ञासा जो विज्ञान महोत्सव 2022 हुआ है ये कब हुआ है? तो पहला स्टेटमेंट देखेंगे कि 3 अगस्त 2022 में लॉन्च किया गया, ये गलत है। 3 अगस्त को ये जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव 2022 नहीं हुआ है, ये 3 जनवरी को हुआ है। कब हुआ है? 3 जनवरी 2022 को हुआ है, न कि 3 अगस्त को हुआ है, तो ये ध्यान रखना। सेकेंड स्टेटमेंट देखो कि ये देश भर में बूट कैंप के माध्यम से 20,000 से अधिक विद्यार्थियों तक पहुंचा था। तो ज़रूर जो सीएसआईआर जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव है ना, 20,000 से अधिक विद्यार्थियों तक बूट कैंप के माध्यम से पहुंचा, तो सही स्टेटमेंट है। ऊर्जा, स्वास्थ्य, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जलवायु परिवर्तन, जल संरक्षण, आपदा न्यूनीकरण और कृषि प्रौद्योगिकी जैसे क्षेत्रों में भविष्य के विषयों के साथ 7 बूट कैंप आयोजित किए गए। तो इन सभी विषयों के लिए 7 बूट कैंप जरूर आयोजित किए गए, करेक्ट स्टेटमेंट है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने राष्ट्रीय स्तर की वैज्ञानिक रचनात्मक प्रतियोगिता सीएसआईआर जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव 2022 के विजेताओं की घोषणा की, गलत स्टेटमेंट है। मोदी जी ने इसकी घोषणा नहीं की है, इसके बजाय जो मंत्री जी हैं जितेंद्र सिंह जी ने ये जो सीएसआईआर द्वारा आयोजित राष्ट्रीय स्तर की वैज्ञानिक रचनात्मकता प्रतियोगिता सीएसआईआर जिज्ञासा विज्ञान महोत्सव 2022 के विजेताओं की घोषणा की। तो 1 और 4 दोनों गलत है, 2 और 3 करेक्ट है। निम्नलिखित विवरणों की सहायता से आंदोलन का नाम ज्ञात करो। भाई कौन सा आंदोलन है? 1946 में हुआ और ये आंदोलन बंगाल प्रांतीय किसान सभा यानी बंगाल में 1946 में, सितंबर 1946 में आंदोलन हुआ, जो प्रांतीय किसान सभा ने जन संघर्ष के माध्यम से आधे हिस्से के बजाय दो तिहाई की बाढ़ आयोग की सिफारिश को लागू करने का आह्वान बरगार्डरों को दिया। बट बट्टाईदारों को बागचासी या अध्यार के रूप में भी जाना जाता है। इस आंदोलन की बात हो रही है। तो यहाँ पर आपको सवाल में मेंशन कर दिया है, आधे हिस्से के बजाय क्या किया, दो तिहाई की बाढ़ आयोग की सिफारिश को लागू करने का आह्वान किया। तो आधे की बात हो रही है, तीसरा भाग ते भागा है, तीसरा भाग आंदोलन, ते भाग आंदोलन है। उन्होंने क्या विरोध किया ते भागा किसान आंदोलन में? ये दोस्तों आंदोलन एक तो है भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की किसान मोर्चे के अखिल भारतीय किसान सभा के द्वारा हुआ है, हुआ है 1946-47 में, बंगाल में शुरू हुआ है ते भागा आंदोलन, एक तिहाई ते भाग तीसरा भाग, ठीक है। और भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की किसान मोर्चे की अखिल भारतीय किसान सभा के द्वारा 1946 में तेभागा आंदोलन हुआ। उस समय बंटाई धारों ने अपनी फसल का आधा हिस्सा जमींदारों को देने का अनुबंध किया था और आधा हिस्सा अब नहीं देंगे वो बंटाई धारों को अपनी फसल का आधा हिस्सा न देकर तेभागा तीसरा तिहाई हिस्सा आंदोलन की मांग जमींदारों के हिस्से को घटाकर एक तिहाई करने की थी। अब तेभागा यानी एक तिहाई हिस्सा देने की मांग न की एक बटा दो हिस्सा, ये तेभागा आंदोलन हुआ था। अब नेक्स्ट आप विकल्प विकल्प में देखेंगे तो बारदोली सत्याग्रह, मोपला आंदोलन, एका आंदोलन, ये सभी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो इनको देख लेते हैं। मोपला विद्रोह है, ग्रुप डी में पहली शिफ्ट में पहले दिन पूछा हुआ सवाल था दो हज़ार बाईस के एग्जाम में मोपला विद्रोह मालाबार विद्रोह के नाम से जाना जाता है, 1921 में हुआ था। मोपला विद्रोह 1921 में याद रखना। और ये केरल के मोपला मुसलमान है, मोपला मुसलमान हैं जो स्थानीय जमींदार हैं, उनके द्वारा 1921 में ब्रिटेनियों के विरुद्ध किया गया था विद्रोह। बारदोली किसान आंदोलन सभी को पता है 1928 में हुआ है। गुजरात में ये बारदोली किसान आंदोलन आंदोलन किया गया था, जिसका नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया, आपको पता होगा। सवाल पूछ ले वल्लभ भाई पटेल को किस आंदोलन के बाद सरदार की उपाधि दी गई, तो वल्लभ भाई पटेल ने को बारदोली आंदोलन के सफल होने के कारण वहाँ की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि प्रदान की थी। विकल्प में एका आंदोलन भी था, तो एका आंदोलन हो गया या मोपला आंदोलन हो गया, दोनों ही 1921 में हुआ है। एका आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ, तो एका आंदोलन अवध क्षेत्र में, कहाँ पर, अवध क्षेत्र में 1921 में शुरू किया गया, जो उत्तर प्रदेश के बहराइच, हरदोई, सीतापुर जिलों में लगान में वृद्धि एवं उपज के रूप में लगान वसूली के कारण अवध के किसानों के द्वारा ये आंदोलन चलाया गया, जिसमें मुख्य नेता मदारी पासी और सहदेव थे। तो आपको पूछ ले एका आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, तो वहां पर थे मदारी पासी और सहदेव। एका आंदोलन मदारी पासी सहदेव 1921 में अवध क्षेत्र से शुरू हुआ, ध्यान रखना। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति का 2022 का चुनाव कौन से उपराष्ट्रपति का चुनाव था? अब भारत के उपराष्ट्रपति 2022 में जो उपराष्ट्रपति बने हैं वो चौदहवें उपराष्ट्रपति हैं, जगदीप जी धनखड़ बने हैं। ये 11 अगस्त 2022 को चौदहवें उपराष्ट्रपति बने हैं। तो ये आपका आंसर चौदह नहीं होगा तो क्या होगा? भारत के उपराष्ट्रपति 2022 का चुनाव था, सोलहवें उपराष्ट्रपति का चुनाव। जैसे कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी चौदहवें प्राइम मिनिस्टर हैं, लेकिन चुनाव जो 2019 में हुआ वो सत्रहवां हुआ है, यानी एक से ज़्यादा बार कोई प्रधानमंत्री रहा है तो उसको एक बार ही काउंट हो रहे हैं। तो यहाँ पर बात करूँ, चौदहवां वाइस प्रेसिडेंट है जगदीप जी धनखड़, लेकिन आपको बता दूं सर्वपल्ली राधाकृष्ण है वो दो बार, हमीद अंसारी वो दो दो बार उपराष्ट्रपति चुने गए हैं। तो सर्वपल्ली राधाकृष्ण एक एक्स्ट्रा हो जाएगा, यानी सोलह में से एक कम करो, और फिर हमीद अंसारी एक एक्स्ट्रा है, उनको भी सोलह में से एक कम करो, यानी दो कम करेंगे तो तब आपका चौदहवें वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ और दो दो बार चुने गए तो दो ज़्यादा, यानी ये सोलहवां इलेक्शन था। तो इस प्रकार याद रखना है आपको। राष्ट्रपति का चुनाव भी 2022 में वो कौन सा सोलहवां चुनाव था, क्योंकि पंद्रहवें राष्ट्रपति बने हैं वर्तमान में द्रौपदी मुर्मू, लेकिन सोलहवां चुनाव क्यों है? क्योंकि राजेंद्र प्रसाद दो बार राष्ट्रपति चुने गए थे। तो ये सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट है करेंसी नोट और सिक्कों को सिक्कों को भी कहा जाता है किसको? अब करेंसी नोट और सिक्के हैं ना, जो आपके पास फिजिकल करेंसी है, करेंसी नोट और सिक्के, इसे कहा जाता है फिएट मनी। क्या कहा जाता है? फिएट मनी कहा जाता है। विकल्प बी करेक्ट है। इससे पहले भी ऑलरेडी टीसीएस कंपनी के द्वारा फिएट मनी के बारे में पूछा गया है। जो आपके पास करेंसी है, नकद केस, सिक्के वगैरह, कॉइन वगैरह, वो सारी फिएट मनी है।
इंट्रिंसिक मनी क्या होती है? इंट्रिंसिक एक तरीके से स्टॉक मार्केट में भी ये वैल्यू वगैरह होती है, जो रियल वैल्यू एकदम ट्रू वैल्यू होती है, उसमें कोई भी बड़ा चढ़ाकर वैल्यू है वो टाइम वैल्यू वगैरह उसमें ऐड नहीं होती है, रियल वैल्यू होती है वो इंट्रिंसिक वैल्यू। किसी भी शेयर शेयर की स्टॉक की रियल वैल्यू वो उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है, न कि कोई न्यूज़ आए और उसकी वैल्यू बढ़ जाए शेयर की डिमांड सप्लाई के कारण, वो इंट्रिंसिक वैल्यू नहीं होती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 26 नवंबर 2022 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय में संविधान दिवस समारोह के दौरान जिला न्यायपालिका के लिए एस थ्री वास वेबसाइटों की शुरुआत की। निम्नलिखित में से कौन सा एस थ्री वाज में प्रयुक्त एस शब्द नहीं है? एस थ्री वाज, तो यहाँ पर मोदी जी ने आपको पूछ ले कब की है, नवंबर 2022 में, और जो एस थ्री वाज किस हेतु है, कहीं ना कहीं कोर्ट से संबंधित है। सर्वोच्च न्यायालय में संविधान दिवस समारोह के दौरान जिला न्यायपालिका के लिए वेबसाइट है, जिला न्यायपालिका के लिए ये एस थ्री वाज है, ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लिए वेबसाइटों की शुरुआत हुई है। और एस थ्री का मतलब यहाँ पर एस थ्री यानी एस एस एस, तीन एस में क्या मतलब है? इसका मतलब है स्केलेबल, सुगम्य और सिक्योर। तो सिक्योर, स्केलेबल और सुगम्य, ये तीन एस का हो जाएगा, न कि सार्थक। सार्थक है ही नहीं तो गलत करो सार्थक भाई। स्केलेबल करना है, सुगम्य करना है, आपको सिक्योर करना है। नेक्स्ट वाला, भारत सरकार खान मंत्रालय की वार्षिक रिपोर्ट 2021-22 के अनुसार 2019 में लौह अयस्क के उत्पादन के मामले में विश्व में भारत की रैंकिंग क्या थी? लौह अयस्क का आयरन ओर का बारे में पूछा गया तो हाईएस्ट आयरन ओर होता है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में। ऑस्ट्रेलिया के बाद लोहा होता है ब्राजील में। ऑस्ट्रेलिया में ध्यान रखना सबसे अधिक लोहा होता है, उसके बाद ब्राजील में होता है, फिर चाइना में, और चौथे स्थान पर हाईएस्ट आयरन और इंडिया में। चौथे स्थान पर इंडिया की रैंक है चौथी आयरन में, लोहे में आपकी इंडिया की रैंक है चौथी। लोहे में इंडिया क्या लगा रहा है? चौका लगा रहा है। अब भारत में सबसे अधिक आयरन होता है उड़ीसा में, ठीक है, उड़ीसा में सबसे अधिक आयरन होता है। 30 जून 2022 को स्वीडन में स्टॉकहोम डायमंड लीग 2022 में आयोजित पुरुषों की भाला फेंक स्पर्धा में नीरज चोपड़ा के द्वारा बनाया गया राष्ट्रीय रिकॉर्ड क्या है? तो नीरज चोपड़ा के द्वारा जो जून 2022 में आयोजित स्वीडन में स्टॉकहोम डायमंड लीग 2022 में पुरुषों की जेवलिन थ्रो में नीरज चोपड़ा ने राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना दिया दोबारा। तो यहाँ पर 89.94 मीटर का इन्होंने थ्रो किया और राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया। ये रिकॉर्ड बनाया है जून 2022 में स्वीडन में स्टॉकहोम डायमंड लीग 2022 में नीरज चोपड़ा ने बनाया है नवासी पॉइंट चौरानवे मीटर के थ्रो के साथ। आपको बता दूं ओलंपिक में जो नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल जीता उसमें उनका थ्रो था सत्तासी पॉइंट अट्ठावन मीटर है, सत्तासी पॉइंट अट्ठावन मीटर था, ठीक है। नेक्स्ट सवाल आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन सी शैली एक ताल, तीन ताल, झपताल आदि में धीमी और तेज ताल की संगीत शैली है जिसमें आलाप, बोल, तान और तान शामिल है? तो ये ख्याल की बात हो रही है जिसमें एक ताल, तीन ताल, झपताल, धीमी और तेज ताल की संगीत शैली ख्याल।
राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 एफ आर बी एम ए की बात हो रही है। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 की निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? F R B M A act कब आया? 2003 में आया, ध्यान रखना इसका आपको। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन एक्ट 2003। अब इनसे जुड़ी हुई विशेषता कौन सी नहीं है ये आपको पूछा है, तो आपको इनसे जुड़ी हुई विशेषता बता दूं। वास्तविक घाटे, वास्तविक घाटे केवल राष्ट्रीय सुरक्षा या प्राकृतिक आपदा या केंद्र सरकार के द्वारा निर्दिष्ट ऐसे अन्य असाधारण आधारों के आधार पर निर्दिष्ट लक्ष्यों से अधिक हो सकते हैं, वास्तविक घाटे अधिक हो सकते हैं, करेक्ट स्टेटमेंट। केंद्र सरकार को संसद के दोनों सदनों के समक्ष तीन विवरण प्रस्तुत करने होते हैं। केंद्र सरकार है ना, संसद के दोनों सदन लोकसभा और राज्यसभा के समक्ष तीन विवरण प्रस्तुत करती है। मध्यावधि राजकोषीय नीति विवरण, राजकोषीय नीति रणनीति विवरण, वार्षिक वित्तीय विवरण के साथ मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क विवरण, तीन विवरण केंद्र सरकार संसद के दोनों सदनों के समक्ष प्रस्तुत करती है, करेक्ट स्टेटमेंट है। नकद प्राप्तियों पर नकद संवितरण, कैश डिस्बर्समेंट, नकद प्राप्ति पर नकद जो संवितरण के अस्थायी आधिक्य को पूरा करने के लिए केंद्र सरकार भारतीय रिजर्व बैंक से अग्रिम के अतिरिक्त किसी प्रकार का उधार नहीं लेगी, करेक्ट स्टेटमेंट है। अधिनियम केंद्र सरकार को राजकोषीय घाटे को जीडीपी के 6% से अधिक नहीं करने के लिए और 31 मार्च 2006 तक राजकोष राजस्व घाटे को समाप्त करने और उसके बाद पर्याप्त राजस्व अधिशेष का निर्माण करने के लिए उचित उपाय करने के लिए बाध्य करता है, ऐसा बाध्य नहीं करता है, ऑप्शन डी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट वाले यहाँ पर यूनेस्को ने छऊ नृत्य को मानवता के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत, अब अमूर्त सांस्कृतिक विरासत यूनेस्को में भारत के 14 स्थल हैं ऐसे विरासत हैं, तो इसमें छऊ नृत्य का ऐड हुआ है यूनेस्को के अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में। तो अमूर्त सांस्कृतिक विरासत में जो छऊ नृत्य ऐड किया गया है वो 2010 में किया गया है। तो यूनेस्को की भारत की 14 अमूर्त सांस्कृतिक विरासत देख लो, इसको कब किसको ऐड किया गया है। वैदिक जप 2008, रामलीला 2008, कुटियाट्टम 2008, ये तीनों ही वैदिक जप, रामलीला, कुटियाट्टम 2008 में। उसके बाद रमन, रमन 2009 में, 9 में रम जाइए आप। मुद्येटू, मुद्येटू 10, कालबेलिया 10, छऊ नृत्य 10, तो तीनों को याद रखो। मुद्येटू 10, कालबेलिया राजस्थान 10, छऊ नृत्य 10। लद्दाख का बौद्ध जप 2012, बौद्ध को जप करो 12 में, बार बार जप करो, लद्दाख का बौद्ध जप 2012। संकीर्तन करता है, तेरे नाम कर दो, भगवान के नाम कर दो, संकीर्तन, अनुष्ठान, गायन, ढोल, मणिपुर का नृत्य 2013 में, ठीक है। जंडियाल गुरु के ठटेरे, जंडियाल गुरु के ठटेरे 2014 में। योग सोहला में, योग सोहला, नवरोज सोहला, कुंभ मेला 17 में, कुंभ मेला 17 में, दुर्गा पूजा कोलकाता 2021 में, ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट। शब्द ऑस्टिया और ऑस्कुलम किससे संबंधित है? ऑस्टिया और ऑस्कुलम दोस्तों पोरीफेरा संघ से है।
ऑस्टिया, ऑस्कुलम, पोरीफेरा। ठीक है, ऑस्टिया हो जाएगा पोरीफेरा, ऑस्टिया और ऑस्कुलम पोरीफेरा। नवंबर 2022 तक, 2 नवंबर 2022 तक भारत में कितने कायाकल्प अवार्डी केंद्र हैं? अभी वर्तमान में कायाकल्प अवार्डी केंद्र है 13,825। ऊर्जा के रूपांतरण के संबंध में सही कथनों की पहचान करें। स्टेटमेंट देखो, जब एक लोलक नीचे की ओर झूलता है, जब पेंडुलम है वो नीचे की ओर झूलता है तो इसका कार्य स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में परिवर्तित करता है। बिल्कुल स्थितिज ऊर्जा को गतिज ऊर्जा में ये कन्वर्ट कर देता है जब लोलक नीचे की ओर झूलता है। माइक्रोफोन ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। माइक है जो यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ, आपके पास चली जा रही है वो आवाज़, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, मेरी ध्वनि ऊर्जा है वो विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होकर आपके पास आ रही है, तो करेक्ट स्टेटमेंट ये भी है। नेक्स्ट यहाँ पर ब्लेंडर यांत्रिक ऊर्जा को गतिज और ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो ब्लेंडर क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा थोड़ी है। ब्लेंडर का मतलब क्या होता है, जो ब्लेंड कर दे, एकदम पीस दे। जैसे आपकी जो मिक्सर होता, मिक्सी होती है ना, जहाँ पर जूस वगैरह बनाते हैं, तो वो क्या करती, घूमती है, ब्लेंडर ही तो होता है, वो पीस देता है पूरा जूस एकदम। तो यहाँ पर ब्लेंडर क्या कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी को गतिज ऊर्जा में, वो घूम रहा है ब्लेंडर, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, न कि यांत्रिक ऊर्जा को गतिज में। तो ये गलत स्टेटमेंट हो जाएगा। आयरन है, आयरन का मतलब जो स्त्री है, तो आयरन गतिज ऊर्जा को तापीय ऊर्जा में बिल्कुल नहीं। स्त्री में, प्रेस में आप क्या करते हो, विद्युत स्त्री में, इलेक्ट्रिक आयरन में, उसमें जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी होती है ना, वो तापीय एनर्जी में बदलती है, वो गर्म उष्मा ऊर्जा में बदलती है, तो विद्युत ऊर्जा उष्मा ऊर्जा में, तो दोनों नीचे वाले गलत है। एक्सिस बैंक के बारे में कौन सा कथन सही है? इससे पहले 24 फरवरी को आपको पूछा गया था इंडियन बैंक के बारे में सही स्टेटमेंट, तो यहाँ पर एक्सिस बैंक के बारे में कथन का पूछ लिया, तो एक्सिस बैंक भारत में निजी क्षेत्र का दूसरा सबसे बड़ा बैंक है, तो गलत स्टेटमेंट हो जाएगा पहला ही स्टेटमेंट। 31 मार्च 2022 तक 1500 से अधिक वर्चुअल रिलेशनशिप मैनेजरों के साथ बैंक के 6 एक्सिस वर्चुअल सेंटर है, करेक्ट है। बैंक के विदेशी परिचालन 8 अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय तक फैले हुए हैं, बिल्कुल 8 विदेशी जगहों में उनके और ब्रांचेज हैं, तो दोनों ही नीचे वाले करेक्ट है। बाकी एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई है, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है, इनके वर्तमान में एमडी सीईओ अमिताभ चौधरी है। फरवरी 2023 तक की स्थिति के अनुसार कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों में ये सुविधा है जहां लोग एम्बुलेंस बुलाने के लिए टेलीफोन नंबर 108 या 102 डायल कर सकते हैं? तो टोटल यहाँ पर 35, यानी लगभग सभी जगह, सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, 35 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश में ऐसी सुविधा है जहां पर 108 या 102 डायल करेंगे तो एम्बुलेंस आपकी सुविधा मिल जाएगी। लिंग आधारित हिंसा का उन्मूलन, elimination of gender based violence, लिंग आधारित हिंसा का रोकने के लिए, खत्म करने के लिए इस सब्जेक्ट के साथ नई चेतना पहल बदलाव की, इस विषय के साथ नई चेतना पहल बदलाव की नामक महीने भर चलने वाला अभियान सभी भारतीय राज्यों या केंद्र शासित प्रदेश में जन आंदोलन के रूप में कब से कब तक आयोजित किया गया? यहाँ पर नई चेतना पहल बदलाव की जो एक पहल है जो लिंग आधारित हिंसा का उन्मूलन करती है, नई चेतना पहल बदलाव की, ये नई चेतना पहल बदलाव की सभी राज्यों और यूटी में 25 नवंबर से 30 दिसंबर 2022 तक, तो नवंबर दिसंबर में 25 नवंबर से 30 दिसंबर 2022 तक। जायंट मीटरवेव रेडियो टेलीस्कोप के सिद्धांत पर आधारित है। जायंट मीटरवेव रेडियो टेलीस्कोप GMRT ये दोस्तों ब्रह्मांडीय रेडियो तरंगों का पता लगाने के सिद्धांत पर आधारित है। निम्नलिखित में से ठंडे मौसम में उत्तर भारत में अत्यधिक ठंड का क्या कारण है? ठंडे मौसम में उत्तर भारत में अत्यधिक ठंड क्यों पड़ती है? तो इसका कारण जानो। पंजाब, हरियाणा और राजस्थान जैसे राज्य समुद्र के मध्यम प्रभाव से दूर होने के कारण समुद्र के मध्यम प्रभाव से थोड़े दूर होते हैं, तो यहाँ पर महाद्वीपीय जलवायु का अनुभव होता है, तो ये ठंडा इलाका है। निकटवर्ती हिमालय पर्वतमाला में हिमपात शीतलहर की स्थिति पैदा करती है, इसके कारण भी ठंडा मौसम रहता है। फरवरी के आसपास कैस्पियन सागर, तुर्कमेनिस्तान से आने वाली ठंडी हवाएं भारत के उत्तर पश्चिमी भागों में पाला और कोहरे के साथ शीतलहर लाती है। तीनों ही करेक्ट स्टेटमेंट है उत्तर भारत में ठंड के लिए। जनगणना 2011 के अनुसार देश की कुल जनसंख्या में बच्चों का अनुपात कितना था? बच्चों का यानी 0 से 6 वर्ष वाले जो बच्चे हैं, जनसंख्या 2011 में टोटल जो रेशियो बच्चों का है वो तेरह फीसदी, जिनकी आयु जीरो से छः परसेंट वर्ष है वो है तेरह फीसदी बच्चों का रेशियो। अगला यहाँ पर सवाल कंटिन्यू कर रहे हैं 26 फरवरी की थर्ड शिफ्ट के सवाल। जनवरी 2023 में मणिपुर के मार्जिंग पोलो कॉम्प्लेक्स में पोलो खिलाड़ी मार्जिंग की 120 फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन किसने किया? अमित शाह ने किया है दोस्तों। जनवरी 2023 में मणिपुर के मार्जिंग पोलो कॉम्प्लेक्स में पोलो खिलाड़ी मार्जिंग की 120 फीट ऊंची प्रतिमा का उद्घाटन किया है अमित शाह ने। तो ये उद्घाटन दोस्तों अमित शाह ने किया है। और ये पोलो खिलाड़ी जिनका नाम है मार्जिंग, कहाँ पर ये स्टेचू बना है ध्यान रखना मणिपुर में। सवाल आएगा आने वाले शिफ्ट में किसी भी एग्जाम में। ये पोलो खिलाड़ी जो मार्जिंग है, किसी भी पोलो खिलाड़ी की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है, ये मणिपुर में है। जनवरी 2023 में मार्जिंग पोलो कॉम्प्लेक्स में पोलो खिलाड़ी मार्जिंग की 120 फुट ऊंची प्रतिमा है। जनवरी 2023 में केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने कहां पर वाईबी केंद्र में पहली electric double decker bus launch की है? तो पहली electric double decker AC bus, electric double decker AC bus वो मुंबई में लॉन्च की है नितिन गडकरी जी ने। जनवरी 2023 में किस राज्य ने ग्लोबल सिटी अभियान लॉन्च किया है? ग्लोबल सिटी अभियान है वो उत्तर प्रदेश ने किया है। जी ट्वेंटी समिट से पहले भारत के वैश्विक स्तरीय विकास और सुधार के लिए 100 दिवसीय ये अभियान है, ग्लोबल सिटी अभियान है। तो सिटी का विकास के लिए एक ग्लोबल वैश्विक स्तर पर सुधार के लिए उत्तर प्रदेश ने ग्लोबल सिटी अभियान लॉन्च किया है जनवरी 2023 में।
अज्ञात तत्व जिसकी खोज नहीं हुई है, यानी 120वें स्थान पर आने वाला परमाणु क्रमांक 120 वाला एलिमेंट कौन से आवर्त में आएगा, इसी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। पीरियोडिक टेबल जब आपका इमेज में बताया था, तो यहाँ पर Z बराबर 120 आवर्त सारणी के दूसरे ग्रुप में, क्योंकि आपको पता है एक सौ सोलहवां जो एलिमेंट है ना वो सोलहवें ग्रुप में ऑक्सीजन वाले ग्रुप में आता है। एक सौ सत्तरवां एलिमेंट है वो हेलोजन यानी सत्रहवें ग्रुप में आता है। एक सौ अट्ठारहवां एलिमेंट है वो दोस्तों अट्ठारहवें ग्रुप अक्रिय ग्रुप में आता है। उसके बाद एक सौ उन्नीसवां, क्योंकि लास्ट ग्रुप है आवर्त सारणी का अट्ठारहवां, फिर एक सौ उन्नीसवां एलिमेंट वापस पहले ग्रुप में आ जाएगा एक सौ उन्नीसवां, एक सौ बीसवां वापस आ जाएगा दूसरे ग्रुप में, तो एक सौ बीसवां दूसरे ग्रुप में, एक सौ इक्कीसवां तीसरे ग्रुप में, एक सौ बाईसवां भी चौथे ग्रुप में। इस प्रकार ये एलिमेंट आगे आते रहेंगे फ्यूचर में। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प शोषण के विरुद्ध अधिकार के अंतर्गत आता है? तो कौन सा विकल्प है वो शोषण के विरुद्ध अधिकार? तो दो आपको अनुच्छेद पता होगा, आर्टिकल 23 और 24 में शोषण के विरुद्ध अधिकार के बारे में बताया गया है। तो आर्टिकल 23 क्या कहता है कि मानव का दुर्व्यापार और बलात्कार पर प्रतिषेध है। बलाश्रम और मानव को आप खरीद फरोख्त नहीं है, ह्यूमन को आप ट्रेड नहीं कर सकते हो, किसी को बेच दो ह्यूमन वगैरह को, ऐसा नहीं कर सकते हो। तो दुर्व्यवहार और बलाश्रम है वो एक तरीके से शोषण के विरुद्ध अधिकार है आर्टिकल 23 और 24 में क्या है, बच्चों को 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों को आप श्रम नहीं करा सकते हो, लेबरिंग का काम नहीं करा सकते हो। जनवरी 2023 में किस देश ने सूडान में महिला शांति सैनिक की सबसे बड़ी टुकड़ी की तैनाती की घोषणा की है? तो वुमन पीस कीपर्स के रूप में सूडान में भारत भेजने वाला है सबसे बड़ी महिलाओं की टुकड़ी, ठीक है, भारत भेजेगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई है जो देश भर के प्रतिनिधि बॉम्बे में मिले थे? तो अठारह सौ पचासी में आपको पता है कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई है। अट्ठाईस दिसंबर, अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना बॉम्बे के गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में की गई और प्रथम अधिवेशन में अध्यक्ष कौन थे? व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। हर्षवर्धन जो छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस ईस्वी का उनका टेन्योर रहा, तो हर्षवर्धन छह सौ छह से छह सौ सैंतालीस इसकी अवधि के दौरान कौन सा बौद्ध स्थल एक महत्वपूर्ण महायान बौद्ध धर्म केंद्र के रूप में कार्य करता था? हर्षवर्धन के समय महायान बौद्ध धर्म केंद्र के रूप में नालंदा है, ये बौद्ध स्थल कार्य करता था। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष बनने वाले पहले पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी कौन थे? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष बनने वाले पहले पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी बने हैं। इससे पहले ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन के अध्यक्ष जो बने हैं ना, कोई पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी नहीं था। तो कल्याण चौबे बने हैं अध्यक्ष। इस प्रकार पहले पूर्व फुटबॉल खिलाड़ी वर्तमान में ये हैं कल्याण चौबे, अखिल भारतीय फुटबॉल फेडरेशन के चेयरमैन है जो 2 सितंबर 2022 को प्रफुल्ल पटेल के स्थान पर बने हैं। अखिल ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ सैंतीस में हुई है।
दिसंबर 2022 में किस राज्य ने भारत में पहली बार द नीलगिरी तहर परियोजना की शुरुआत की है? द नीलगिरी तहर तमिलनाडु में, नीलगिरी तहर प्रोजेक्ट तमिलनाडु। जनवरी 2023 में मैसूर और हम्पी शहरों को स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत सूचीबद्ध किया गया था। ये स्थल किस राज्य में है? तो आपको पता है हम्पी कर्नाटक में, मैसूर कर्नाटक में है। तो ये जो स्थल है स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत लिस्टेड है। किस शासक ने तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी के बीच दिल्ली सल्तनत पर शासन किया? अब दिल्ली सल्तनत पर तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी के बीच फिरोज शाह तुगलक ने शासन किया है। तो दिल्ली सल्तनत का इसी से इससे पहले वाले पार्ट में भी आपका ऑलरेडी बता चुका हूँ, सारे दिल्ली वंश के शासकों का टेन्योर। पांच दिल्ली सल्तनत में पांच वंश हुए थे, गुल खिले तो सोलो, गुलाब वंश है बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे, फिर खिलजी है बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस, उसके बाद तुगलक डायनेस्टी है, तुगलक डायनेस्टी तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह। आपको सवाल में तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी जो तुगलक डायनेस्टी में आएगा, तो यहाँ पर खिलजी में तो नहीं आएगा। तो गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद तुगलक, फिरोज शाह तुगलक में फिरोज शाह तुगलक था अट्ठासी में, उस दरमियान सियर डायनेस्टी चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन, फिर लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक। तो तुगलक वंश में सबसे पहले गयासुद्दीन तुगलक था तेरह सौ इक्कीस से तेरह सौ पच्चीस तक, फिर मोहम्मद बिन तुगलक तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ इक्यावन, फिर फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी, ये इनका टेन्योर रहा है। आयनिक क्रिस्टल में धनायन और ऋणायन के बीच की दूरी को मापकर किस त्रिज्या का अनुमान लगाया जाता है? तो दोस्तों आयनी त्रिज्या रहती है ना, वो धनायन और ऋणायन के बीच की दूरी होती है आयनिक क्रिस्टल में, तो आयनी त्रिज्या का आप अनुमान लगाते हो। सहसंयोजक त्रिज्या क्या होती है? किसी तत्व के दो समान परमाणु एकल सहसंयोजक, जब दो परमाणु सहसंयोजक बंध से, एकल सहसंयोजक बंध से कनेक्ट होते हैं तो उन दो परमाणु के नाभिकों के मध्य की दूरी का आधा, अब नाभिकों के मध्य की दूरी का जब आधा भाग होगा ना, वो होगी उनकी सहसंयोजक त्रिज्या, जो दो सहसंयोजक बंध से जुड़े हुए परमाणुओं के नाभिकों के बीच की दूरी का आधा भाग सहसंयोजक। धात्विक त्रिज्या, तो एक धात्विक समूह में दो आसन्न परमाणुओं के नाभिकों के बीच की कुल दूरी का आधा धात्विक त्रिज्या। आपको बता दूं सहसंयोजक त्रिज्या से धात्विक त्रिज्या ज़्यादा होती है, धात्विक त्रिज्या हमेशा सहसंयोजक त्रिज्या से अधिक होती है, क्योंकि यहाँ पर सहसंयोजक बॉन्ड मजबूत रहता है, तो उसकी त्रिज्या कम हो गई। नेक्स्ट सवाल, किस वर्ष में असहयोग आंदोलन को गति मिली थी? अब असहयोग आंदोलन की शुरुआत उन्नीस सौ बीस में हुई, तो इक्कीस बाईस में उसको गति मिल गई और बाईस में उसको वापस दिया गया। गांधी जी के द्वारा चौरी चौरा कांड हो गया था, तो चौरी चौरा कांड के कारण चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को ये कांड हुआ था। इसके कारण असहयोग आंदोलन को गांधी जी ने वापस दिया। असहयोग आंदोलन की प्रस्ताव है वो कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में चार सितंबर उन्नीस सौ बीस को प्रस्ताव पारित हुआ था। फरवरी दो हज़ार तेईस में वित्तीय वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस के केंद्रीय बजट पेश किया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने। दिसंबर दो हज़ार बाईस में किस देश ने ई स्पोर्ट को बहु खेल आयोजनों मल्टी स्पोर्ट इवेंट के एक भाग के रूप में मान्यता दी है? ई स्पोर्ट को भारत ने मल्टी बहु खेल आयोजन, ई स्पोर्ट जो ऑनलाइन गेमिंग होती है ना, उसको मान्यता दी गई एक तरीके से भारत ने दी है। दिसंबर दो हज़ार बाईस में देश की किस महारत्न कंपनी ने सघन टीबी उन्मूलन परियोजना की शुरुआत करने के लिए पहली बार उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के साथ करार किया है। तो इंडियन ऑयल, महारत्न कंपनी इंडियन ऑयल ने दिसंबर 2022 में टीबी को ख़त्म करने के लिए उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के साथ, किसके साथ, किन दो राज्यों के साथ इंडियन ऑयल ने समझौता किया है? तो वो किया है दोस्तों यूपी और छत्तीसगढ़ के साथ इंडियन ऑयल ने किया है करार। आलू यडू किस राज्य का लोक नृत्य है? आलू, आलू खाओ भाई, नागालैंड। आलू कहाँ पर होंगे? लैंड के अंदर होंगे। और आलू यडू है ये नागालैंड का लोक नृत्य है। नागालैंड के प्रमुख लोक नृत्य में युद्ध नृत्य और जेलियांग नृत्य आते हैं। प्रमुख लोक नृत्य नागालैंड में युग युद्ध नृत्य, जेलियांग नृत्य, इसके अलावा अग्र शिकुकुला नृत्य, तितली नृत्य, मोदशी, आलू याटू, सदल केकई, चंगई नृत्य, ये सभी जो नृत्य देख पा रहे हो, कुकी, खम्बालिम, मयूर, रेंगमा, चीसा, कुकई कुचो, मोन्यो आसो, शंकई, मोयोशाई नागालैंड के हैं। जनवरी 2023 में पश्चिम बंगाल ने दीदीर सुरक्षा कवच अभियान कितने दिनों के लिए शुरू किया है? तो पश्चिम बंगाल के चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने दीदीर सुरक्षा कवच अभियान 60 दिन के लिए शुरू किया है। इस अभियान के जरिए सीएम ममता बनर्जी अपने पार्टी के लाखों कार्यकर्ताओं को राज्य के करोड़ों लोगों के बीच भेज रही है। इसी के साथ पार्टी ने दीदी के दूत नाम का एक ऐप भी लॉन्च किया है। नेक्स्ट सवाल, बौन गीत लोकगीत हैं जो राज्य से संबंधित हैं, किस राज्य से? बौन गीत, बौन गीत है असम का, ठीक है, असम, बौन गीत है वो असम का है। बौन आपको असम याद रखना। आप जब जन्म लेते हो ना, बौन होते हो, आप जन्मते हो उस समय आप बिल्कुल असमान होते हो, ठीक है, असम होते हो। इसी प्रकार इससे पहले भी मैं बता चुका हूँ, भवैया ऑलरेडी पूछा हुआ पश्चिम बंगाल का है, मांड राजस्थान का है, माला जमदी का मदिका दप्पू, मदिका दप्पू आंध्र प्रदेश का है, मदिका दप्पू, गोलपरिया कामरूप, टोकरी गीत, बिहू गीत असम का है, पंडवानी छत्तीसगढ़ राजस्थान का है, बटियाली बहुला पश्चिम बंगाल, दोहा है ऑलरेडी आ चुका है गुजरात का, भावगीत आ चुका है कर्नाटक का, अभंग गोंदार पौडा, पौडा लावणी इंपॉर्टेंट है महाराष्ट्र की, संबलपुरी उड़ीसी उड़ीसा का, महिया पंजाब का है, फगुआ उदासी और पावस किस राज्य का लोक संगीत है? फगुआ झारखंड का, उदासी पावस, उदासी पावस है झारखंड के हैं, फगुआ झारखंड। कौन सा राज्य तुरी, बुंगल और पावा जैसे अपने स्वयं के वाद्य यंत्रों के उत्पादन के लिए भी जाना जाता है, जिनका उपयोग लोकगीतों में वाद्य के रूप में होता है? तो ये वाद्य यंत्र है और इसका उत्पादन गुजरात में ही होता है। गुजरात के ही प्रमुख वाद्य यंत्र है तुरी, बुंगल और पावा, इनका नाम है तुरी, बुंगल, पावा, गुजरात। बारहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में किस मस्जिद का निर्माण हुआ जो दिल्ली सल्तनत के द्वारा निर्मित पहले शहर की सामूहिक मस्जिद थी? तो बारहवीं शताब्दी के अंतिम दशक में यानी ग्यारह सौ तिरानवे में इस मंदिर मस्जिद का निर्माण हुआ जिसका नाम है कुवत उल इस्लाम मस्जिद। ये दिल्ली में बनाई गई थी और इसको बनाया था, शुरुआत की थी कुतुबुद्दीन ऐबक ने। पृथ्वीराज चौहान को हराकर ग्यारह सौ तिरानवे में कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली में कुतुब मीनार के पास ये कुवत उल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया है। गुलाम वंश के फर्स्ट शासक कुतुबुद्दीन ऐबक ने ग्यारह सौ तिरानवे यानी बारहवीं शताब्दी के अंतिम समय में। मई 2022 में किसके द्वारा ब्लैक राइनो के संरक्षण के लिए वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड जारी किया गया? ब्लैक राइनो ब्लैक राइनो को संरक्षित रखने के लिए वन्यजीव संरक्षण बॉन्ड है वो विश्व बैंक जारी किया है। अंतिम सवाल देखो इस वीडियो का, वाणिज्यिक मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार भारत की डब्ल्यूपीआई आधारित मुद्रास्फीति वार्षिक आधार पर नवंबर के पाँच पॉइंट अट्ठासी पचासी फीसदी से घटकर दिसंबर 2022 में जो डब्ल्यूपीआई आधारित मुद्रास्फीति है वो 2022 में चार पॉइंट पंचानवे फीसदी हो चुकी है। तो इस प्रकार आपने देखे 300 क्वेश्चंस यहाँ पर चार पार्ट में। नेक्स्ट और चार पार्ट आएंगे तो 300 और सवाल इस प्रकार कवर हो जाएंगे। उसके बाद अपन सी एच एस एल की कंटिन्यू करेंगे जो अभी एग्जाम हुआ है। तो बने रहेगा चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर देना। न्यू कैंडिडेट जो मॉक टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहता है तो टेस्ट बुक से जुड़ सकते हो, टी टी जी के कूपन कोड लगा लेना। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, बाय बाय।